नमस्कार दोस्तों, UP की रसोई में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम गंदे बोर्ड को या किसी और चीज़ को साफ करने का सबसे सरल तरीका बताएंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गंदे बोर्ड या किसी और सामान को हम घर पर सरल तरीके से कैसे साफ करें। दोस्तों समय के साथ साथ हाथों की धूल मिट्टी से बोर्ड गंदा हो जाता है। बार बार स्विच को यूज करने से स्विच गंदा हो जाता है। आज के इस वीडियो में हम बोर्ड या फिर किसी और सामान को साफ करने का सबसे सरल और बेहतरीन तरीका जानेंगे। दोस्तों बोर्ड को साफ करने के लिए हमें ये थोड़ा सा पानी चाहिए और एक टूथब्रश चाहिए। टूथब्रश आप कोई भी ले सकते हैं, साधारण सा। और टूथपेस्ट चाहिए जो कि हम डेली यूज करते हैं। हमारे पास ये कोलगेट है, हम कोलगेट से साफ करेंगे। आप कोई भी टूथपेस्ट ले सकते हैं। और हमें चाहिए सूती कपड़ा। दोस्तों इन सभी सामानों का इस्तेमाल करते हुए चलिए हम बोर्ड को साफ करना सीखते हैं। दोस्तों बोर्ड को साफ करने के लिए सबसे पहले हम ब्रश लेंगे। ब्रश को थोड़ा पानी में भिगा लेंगे और उसके बाद हम इस पर कोलगेट लगाएंगे। आप जो भी टूथपेस्ट यूज करें उसको लगाएंगे और उसके बाद चलिए हम बोर्ड को साफ करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बोर्ड पर टूथपेस्ट को रगड़ेंगे। गंदे बोर्ड पर जहां भी गंदा है वहां पर अच्छे से टूथपेस्ट को रगड़ देंगे। दोस्तों थोड़ा टूथपेस्ट और हम लेंगे और उसके बाद बाकी बचे हुए बोर्ड में पूरा अच्छे से लगा लेंगे। इस तरह से रगड़ते हुए हम पूरे बोर्ड में अच्छे से लगा लेंगे। ध्यान रहे कोई भी गंदी जगह छूटनी ना पाए। पूरे गंदे बोर्ड पर टूथपेस्ट को अच्छे से लगाकर रगड़ना है। जब कोलगेट एकदम सूखा पड़ जाए थोड़ा सा हम पानी लगा लेंगे। उसके बाद हम बोर्ड पर लगाकर अच्छे से रगड़ेंगे। इस तरह से अच्छे से 2 मिनट तक रगड़ेंगे। जब बोर्ड अच्छे से साफ हो जाए तब हम सूखे कपड़े से पोंछ देंगे, क्योंकि बोर्ड में लाइट रहती है इसलिए बोर्ड को धोया नहीं जा सकता है। इसे सूखे कपड़े से ही पोंछ लेंगे। ध्यान रहे बोर्ड को साफ करते समय सुरक्षा का पूरा पूरा ध्यान रखें।
बोलो।
आप यहाँ पर देख सकते हैं बोर्ड की गंदगी खत्म हो रही है। इसी तरह से थोड़ी देर हम इसे रगड़ कर साफ करेंगे।
जब पूरा बोर्ड।
जब पूरा बोर्ड अच्छे से साफ हो जाए तब हम सूखे कपड़े से पोंछेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं 2 से 3 मिनट रगड़ने के बाद बोर्ड एकदम साफ हो चुका है। अब हम सूखा कपड़ा लेंगे और उसकी सहायता से हम पूरे बोर्ड को अच्छे से पोंछ लेंगे।
दोस्तों आप देख सकते हैं हम इस बोर्ड को अच्छे से सूखे कपड़े से रगड़कर पोंछ लेंगे, जिससे बोर्ड की सारी गंदगी निकल जाए। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा बोर्ड अच्छे से साफ हो चुका है। थोड़ी बहुत गंदगी अभी बाकी है, इसे साफ करने के लिए हम वही प्रक्रिया फिर से दोहराएं। तो फिर से हम थोड़ा सा कोलगेट लेंगे और उसके बाद जहां गंदगी है वहां पर थोड़ा कोलगेट लगाकर अच्छे से रगड़ लेंगे, जो कि सारी गंदगी खत्म हो जाएगी। जहां पर थोड़ा बाकी है वहां पर अच्छे से कोलगेट लगाकर रगड़ देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा बोर्ड एकदम नए जैसे चमकने लगा है। आप भी इस तरीके से घर पर आसानी से गंदे से गंदे बोर्ड को साफ कर सकते हैं। दोस्तों केवल 3 सामानों से घर पर गंदे से गंदे बोर्ड को साफ किया जा सकता है। आप भी इस तरह से एक बार ज़रूर से ज़रूर अपने बोर्ड को साफ करें। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें।
और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। धन्यवाद।